हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 24 मार्च और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 24 मार्च 2024 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है और आज विदेशी मुद्दे बहुत सारे आए हुए हैं, तो आपको बहुत ही अच्छे तरीके से मैं वर्ल्ड मैप में बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। लास्ट डे के क्वेश्चंस का रिवीजन करते हैं एक मिनट में, फिर आज की Current Affairs की तरफ बढ़ेंगे। तो कल हम लोगों ने पढ़ा था कि 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया गया, किस थीम के साथ? Leveraging water for peace. Bhutan का सर्वोच्च नागरिक सम्मान पाने वाले पहले विदेशी लीडर बन गए हैं पीएम मोदी। और हैती में फंसे भारतीयों को निकालने के लिए भारत सरकार ने ऑपरेशन इंद्रावती शुरू किया है। इसके अलावा पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए भारत का ध्वजवाहक यानी फ्लैग बियरर चुना गया शरद कमल को। और 18 से 20 मार्च तक चलने वाली लोकतंत्र के तीसरे शिखर सम्मेलन की मेजबानी दक्षिण कोरिया ने की। और वहीं मध्य प्रदेश के छह नए स्थलों को यूनेस्को की विश्व विरासत की अस्थायी सूची में शामिल किया गया है। भारत ने मोजाम्बिक और तंजानिया के साथ मिलकर ट्राइलेट नाम से समुद्री अभ्यास किया हुआ है। ठीक है, I am T ट्राइलेट है इसका पूरा नाम। और नॉर्थ ईस्ट गेम्स 2023 के तीसरे संस्करण का शुभारंभ नागालैंड में किया गया। चौथा शंघाई सहयोग संगठन का स्टार्टअप फोरम का आयोजन नई दिल्ली में हुआ। और 21 मार्च को दो और महत्वपूर्ण दिवस मनाए जाते हैं, विश्व कविता दिवस, विश्व डाउन, डाउन सिंड्रोम दिवस। ये टॉप 10 Current Affairs के क्वेश्चंस थे कल की वीडियो से, जिनका आपने किया है क्विकली रिवीजन सिर्फ और सिर्फ एक मिनट में। अब बात करेंगे आज की Current Affairs की, लेकिन इसकी पीडीएफ और क्विज वगैरह सब आपको फ्री में आपको दी जाती है mjt ऐप पर। गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, mjt ऐप डाउनलोड कीजिए, बहुत ही शानदार ऐप है, बहुत सारी चीजें इसमें स्टडी मटेरियल आपको फ्री में भी मिलेंगी। अगर आप हमारे पेड कंटेंट चाहते हो तो वो भी आप यहाँ पर प्राप्त कर पाओगे। मंथली ई बुक्स हो या फिर आपका कोर्स हो, वीडियो कोर्स हो, सब कुछ आपको यहाँ पर मिलेगा। पहला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस स्वतंत्रता सेनानी की पुण्यतिथि पर प्रत्येक वर्ष 23 मार्च को शहीद दिवस मनाया जाता है? तो 23 मार्च को दोस्तों शहीद दिवस मनाते हैं हम लोग भारत के तीन सपूत भगत सिंह, सुखदेव जी और राजगुरु जी की पुण्यतिथि पर। 23 मार्च 1931 को ये हंसते हंसते फांसी पर चढ़ गए थे, अंग्रेजों के द्वारा इनको फांसी दी गई थी। तो इन तीन महान क्रांतिकारियों की याद में हम लोग ये शहीद दिवस मनाते हैं। वैसे इंडिया में शहीद दिवस दो बार मनाया जाता है। एक बार आपको पता है 30 जनवरी को मनाया जाता है, जब महात्मा गांधी जी की हत्या हुई थी 1948 में, तो उसकी याद में हम लोग एक और शहीद दिवस मनाते हैं। तो भारत में दो शहीद दिवस, एक 30 जनवरी, एक 23 मार्च, दोनों याद रखना आपको, ठीक है जी। आगे यहाँ पर कुछ और महापुरुषों की पुण्यतिथि पर और उनकी जयंती पर रिलेटेड दिवस हैं, आप याद कर सकते हो। जैसे 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है, स्वामी विवेकानंद जी की जयंती होती है। 23 जनवरी को पराक्रम दिवस मनाया जाता है, सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती होती है। 30 जनवरी को शहीद दिवस महात्मा पुण्य महात्मा गांधी जी की पुण्यतिथि पर। 11 फरवरी को समर्पण दिवस, दीनदयाल उपाध्याय जी की पुण्यतिथि। 13 फरवरी को राष्ट्रीय महिला दिवस, सरोजिनी नायडू जी की जयंती। 23 मार्च को शहीद दिवस, भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु जी की पुण्यतिथि। 21 मई को राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस, पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी की पुण्यतिथि पर। और 20 अगस्त को सद्भावना दिवस, इन्हीं की जयंती पर।
29 अगस्त राष्ट्रीय खेल दिवस मेजर ध्यानचंद जी की जयंती पर। शिक्षक दिवस दोस्तों 5 सितंबर को मनाया जाता है सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी की जयंती पर। 15 सितंबर को राष्ट्रीय इंजीनियरिंग दिवस भारत रत्न मोक्ष गुंडकम विश्वेश्वरैया जी की जयंती पर। 25 सितंबर को अंत्योदय दिवस दीनदयाल उपाध्याय जी की जयंती पर और 2 अक्टूबर को अहिंसा दिवस महात्मा गांधी जी की जयंती पर। इसके अलावा देखो साल भर का सभी महत्वपूर्ण दिवस मैं दिया हूँ महापुरुषों से रिलेटेड। ये सब चीज आपको रिसर्च करके जो दी जाती है हमारी टीम के द्वारा, हमारे द्वारा आपको प्रोवाइड की जाती है। इन सब का कंटेंट जब आपको फ्री में मिल रहा है तो आपका कर्तव्य बनता है कि वीडियो को शेयर जरूर करो। आप अगर शेयर करोगे तो हमारा मनोबल बढ़ेगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। ऐसी चीजें आपको हमेशा प्रोवाइड करते रहेंगे। कल भी जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे उसको व्हाट्सएप चैनल पर भेज दिया था मैंने। व्हाट्सएप चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे देता हूँ या फिर पिन कमेंट में छोड़ देता हूँ, तो व्हाट्सएप चैनल भी आप ज्वाइन करके रखो, ठीक है। 15 अक्टूबर को विश्व छात्र दिवस मनाते हैं हम लोग एपीजे अब्दुल कलाम जी की जयंती पर। 31 अक्टूबर को एकता दिवस मनाते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की जयंती पर। 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मौलाना अबुल कलाम आजाद जी की जयंती पर। 14 नवंबर को बाल दिवस पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की जयंती पर। 6 दिसंबर को महापरिनिर्वाण दिवस डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की जयंती पर। 23 दिसंबर को राष्ट्रीय किसान दिवस चौधरी चरण सिंह जी की जयंती पर। और वही 25 दिसंबर को सुशासन दिवस अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती पर। क्लियर है ना? चलिए एक बार लाइक तो जरूर कर दो भाई, इतना डिटेल आपको दी गई है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में सूरत डायमंड बोर्ड्स के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए? तो सूरत डायमंड बोर्ड्स ये वही बिल्डिंग है दोस्तों, ये वही ऑफिस है जो अभी एक अद्भुत रिकॉर्ड बनाई थी। 80 साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ दी है इसने अमेरिका के पेंटागन का। ये दुनिया की सबसे बड़ी ऑफिस बिल्डिंग बनी थी। अभी पीएम मोदी ने इसका उद्घाटन किया था, याद होगा आपको। तो सूरत में है, गुजरात में है सूरत डायमंड बोर्ड्स। यहाँ पर दुनिया का 90% हीरा पॉलिश होता है सूरत में। तो ये आप समझ सकते हो कितना बड़ा महत्व रखता है। इस बिल्डिंग के या कहें इस ऑफिस के सूरत डायमंड बोर्ड्स के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं कौन? गोविंद ढोलकिया। गोविंद ढोलकिया ये हैं। ये वैसे तो राज्यसभा सांसद भी हैं, राज्यसभा सांसद भी हैं और सूरत डायमंड बोर्ड्स के जो चेयरमैन के बोर्ड होते हैं, बोर्ड मेंबर, उसमें थे ये। तो जो पुराने वाले अध्यक्ष थे उन्होंने अपना पद त्याग कर दिया, वल्लभ भाई पटेल लखानी थे, उन्होंने अपना पद छोड़ा, तो उसके बाद फिर ये नए बोर्ड के अध्यक्ष बने हुए हैं, ठीक है ना, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में ये शामिल थे। तो गोविंद ढोलकिया जो है ये होंगे इसके अध्यक्ष। तो इसको याद रखना, सूरत डायमंड बोर्ड्स की ऑफिस बिल्डिंग दुनिया की सबसे बड़ी ऑफिस बिल्डिंग है। और किसको पीछे किया इसने? अमेरिका की जो रक्षा, रक्षा बिल्डिंग है, रक्षा एजेंसी है, जिसे पेंटागन के नाम से जाना जाता था, 80 साल से उसके नाम रिकॉर्ड था दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग का। बड़ी मतलब बोले तो ऊंचाई वाली नहीं, सबसे ज्यादा दूरी में, सबसे ज्यादा उसमें ब्लॉक हो, ऑफिसेज हो, तो ये अब ये बन गई है। अगला, यहाँ पर प्रमुख नियुक्तियां हैं जो भी पिछले दिनों में हुई, जैसे कुमार वेंकट सुब्रमण्यम को पीएनजी इंडिया का सीईओ बनाया गया, राहुल सिंह सीबीएसई के नए अध्यक्ष बने हैं, ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू जी नए चुनाव आयुक्त बने हैं, नायाब सिंह सैनी हरियाणा के नए मुख्यमंत्री बन गए हैं और ए एस राजीव केंद्रीय सतर्कता आयोग के सतर्कता आयुक्त नियुक्त किए गए हैं। देवेंद्र झाझड़िया भारत के पैरालंपिक समिति के अध्यक्ष और राजेंद्र प्रसाद गोयल को एनएचपीसी लिमिटेड का सीएमडी बनाया गया है। अगला, हाल ही में किस भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी ने आरएलवी पुष्पक का सफल लैंडिंग परीक्षण किया है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी इसरो ने दोस्तों तीसरी बार इसका परीक्षण किया है। ये आरएलवी पुष्पक है। आरएलवी पुष्पक जो है ना, ये एक्चुअली में भारत भी रीयूजेबल रॉकेट बनाने की तरफ कदम उठा रहा है, उसी का ये परीक्षण कर रहा है। रीयूजेबल रॉकेट क्या होता है, इसको जानने से पहले आप समझो कि ये रॉकेट होता क्या है। तो देखो, रॉकेट जो है ना, आप जब भी कोई मिसाइल लॉन्च करना होता है, मिसाइल नहीं सैटेलाइट लॉन्च करना होता है, तो सैटेलाइट लॉन्च करना होता है या कोई स्पेस क्राफ्ट लॉन्च करना होता है, तो ऊपरी हिस्से पर तो स्पेस क्राफ्ट होता है या आपका सैटेलाइट होता है, लेकिन जो बीच वाला हिस्सा होता है ना, ये होता है रॉकेट आपका, ये होता है रॉकेट। और इसका काम ये होता है कि ये जो भी, चाहे आपका स्पेसक्राफ्ट हो चाहे आपकी सैटेलाइट हो, इसको ले जाकर के अंतरिक्ष में इसके जो भी वांछित जगह होती है वहां छोड़ना। कुछ ऑर्बिट में छोड़े जाते हैं, कुछ चांद पर ले गए, कुछ मंगल पर ले गए, ये काम होता है इसका, ठीक है। तो रॉकेट जो होता है, जो लेकर के जाता है, वो सिंगल टाइम यूज होता है, ठीक है ना, भारत में खास करके। तो ये ले जाता है, इसका काम यही होता है कि अंतरिक्ष में ले गए, फिर ये डिस्ट्रॉय होता जाता है। आप देखते भी होगे कि पहला चरण अलग होता है, दूसरा चरण अलग होता है, तीसरा चरण अलग होता है, उसके बाद जा करके वो लास्ट वाला ये जो स्पेसक्राफ्ट होता है उसको छोड़ता है वहां पर, है ना, ये होता है। तो क्या वो बाकी चरण कहाँ जाते हैं? वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं, वो समुद्र वगैरह में गिर जाते हैं, ऐसी जगह से लॉन्च किया जाता है। लेकिन क्या हो अगर उस चीज को दोबारा यूज किया जा सके, यानी कि वो जाए रॉकेट को या इस, उसको सैटेलाइट को या फिर स्पेसक्राफ्ट को ऊपर छोड़े ऑर्बिट में, उसके बाद वापस से आ जाए और लैंड कर जाए, लैंड कर जाए, फिर अगली जब उड़ान भरनी हो तो फिर से वो ऐसा कर सके, दोबारा से दूसरा सैटेलाइट ला दे और ले जाए। ठीक वैसे ही समझो जैसे आप सवारी वाली टेम्पो देखते हो, जाती है सवारियों को लेकर के छोड़ती है, उसके बाद वापस आ जाती है, फिर सवारी लेके जाती है, दूसरी बार छोड़ती है। तो ऐसे में क्या फायदा होता है, बहुत सारा कॉस्ट बचा सकते हो, क्योंकि यहाँ पर सिंगल टाइम रॉकेट जब था तो बहुत ज्यादा कॉस्ट लग जाता था, अब ऐसे में बहुत कॉस्ट बचा सकते हो। तो इस चीज के लिए रीयूजेबल रॉकेट की जरूरत होती है। ऐसा केवल और केवल एक ही इंसान है, एलन मस्क भैया, जिन्होंने ऐसा बनाया हुआ है। एलियन मस्क इसीलिए कहा जाता है। 2015-16 में ही उन्होंने देश को, दुनिया को दिखा दिया था कि उनके पास फाल्कन 9 है। फाल्कन 9 जो है ये दुनिया का इकलौता रीयूजेबल रॉकेट है, जो जाता है, छोड़ता है, वापस आ जाता है, ठीक है ना। और अभी तो आपने स्पेस एक्स के बारे में सुना ही कि उन्होंने अपना दुनिया का सबसे हैवी रॉकेट जो है उसका परीक्षण किया था। जरा नाम कमेंट करके बता दो फटाक से, अभी मैंने परसों बताया था Current Affairs में। तो इसरो ने आरएलवी पुष्पक का सफल लैंडिंग परीक्षण किया है, मतलब कैसे लैंड कराना है, वापस से आना है तो कैसे लैंड कराना है। अब देखो भारत वाला कॉन्सेप्ट दूसरा है, ये जो उनका वाला है एलन भैया वाला, वो जाता है ऐसे और उसके बाद आके ऐसे खड़े खड़े, मतलब खड़े खड़े जाता है, खड़े खड़े आकर लैंड करता है। लेकिन यहाँ पर ये थोड़ा सा प्लेन की तरह लैंडिंग कराने के तर्ज पर है, इसलिए आपको ऐसा दिख रहा है। तो प्लेन के तरह से लैंड कराने की ये कोशिश में है और नाम भी इसका पुष्पक रखा गया है। पुष्पक तो आप जानते ही हो, पुष्पक विमान हमारे पुराणों में यूज होता रहा है, जिक्र इसका। तो इसरो ने 2016 और 2023 में इससे पहले भी इसका परीक्षण किया था। रीयूजेबल स्पेस टेक्नोलॉजी मैंने आपको समझा दिया है। इसरो के बारे में बात करें तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में स्थापना हुई थी, बेंगलुरु में हेडक्वार्टर है, अध्यक्ष हैं एस सोमनाथ जी। अगला, आईटीयू के डिजिटल इनोवेशन बोर्ड का सह अध्यक्ष कौन बना? तो आईटीयू इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन के डिजिटल इनोवेशन बोर्ड का नया सह अध्यक्ष बनाया है भारत। भारत अभी हाल ही में देखिए, India elected as co chair of digital innovation board at international telecommunication union. तो इंडिया को ये मौका मिला हुआ है। भारत यहाँ पर जाकर के डिजिटल इनोवेशन में के बारे में चर्चा करा विस्तार से। ये 18 से 20 मार्च तक मीटिंग्स हुई जिनेवा में, जिनेवा में ही इसका हेडक्वार्टर है, वहीं पर ये मीटिंग बुलाई गई थी, उसमें को चेयर यानी कि सह अध्यक्षता किया भारत ने। इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन की बात करें तो इसकी स्थापना अठारह सौ पैंसठ में हुई थी और डेरिन बोगदन जो हैं ये इसके अध्यक्ष हैं, ठीक है, मार्टिन। अगला, हाल ही में किसी एविएशन वीक लॉरेट्स अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो एविएशन वीक लॉरेट्स अवार्ड से इसरो को सम्मानित किया गया है। इसरो ने दोस्तों ना चंद्रयान थ्री लॉन्च किया था जो, और चंद्रयान थ्री को चंद्रमा के दक्षिणी छोर पर, दक्षिणी हिस्से पर लैंड करा करके एक इतिहास रच दिया था और इसी इतिहास रचने की वजह से यहाँ पर ये अवार्ड मिला हुआ है, एविएशन वीक लॉरेट्स अवार्ड, ठीक है ना, चंद्रयान के लिए। देखिए हिस्टोरिक चंद्रयान थ्री मिशन के लिए, क्योंकि चंद्रयान थ्री मिशन सिर्फ एक चीज से नहीं चौंकाया था कि चंद्रमा के दक्षिणी हिस्से पर, दक्षिणी ध्रुव पर ये पहुंच करके इतिहास रच दिया था, पहला देश बना था, बल्कि ये सब पूरा मिशन मात्र 615 करोड़ में किया था। ये करके सबको सौंप कर दिया था इसरो ने। यार इतने सस्ते मिशन कैसे कर देते हो आप लोग, नासा वगैरह तो अपना सर पकड़ करके बैठे रहते हैं। चंद्रयान थ्री मिशन जो है 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया था और ये 23 अगस्त 2023 को पहुंचा था छह बजकर के चार मिनट पर शाम। L V M three M four इसके रॉकेट का नाम था, ये बहुत पूछा जाएगा, इसको याद रखना। मिशन की लागत मात्र 615 करोड़ आई और इसके तहत हम लोग चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहने वा-, पहुंचने वाले इकलौते देश बन गए दुनिया के। आनन फानन में बीच में रसिया ने भी अपना लॉन्च कर दिया था, लेकिन जाकर के वो वहीं पर गिर गया, आ, मतलब लैंड नहीं हो पाया, सॉफ्ट लैंडिंग नहीं हो पाई। अच्छा एक चीज और आ, इसके बारे में पूछा जा सकता है आपसे कि इसका रोवर और लैंडर का क्या नाम था। तो विक्रम नाम था लैंडर का और रोवर का नाम था प्रज्ञान, ठीक है ना, प्रज्ञान रोवर विक्रम लैंडर। चलिए अच्छा, इसरो का एविएशन वीक लॉरेट्स अवार्ड है, दुनिया भर में इसकी बड़ी प्रशंसा होती है। अवार्ड जो है ऐसे असंभव कारनामे जो स्पेस इंडस्ट्री में करते हैं उनको ये देता है। तो इस बार इसरो इसका विजेता बना है। इसरो के कुछ मिशंस की अगर बात करें तो दोस्तों अभी आरएलवी पुष्पक का जैसे मैंने आपको बताया ही, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैसों के उपयोग से अंतरिक्ष में बिजली उत्पन्न करने का भी एक इन्होंने एक प्रोटोटाइप वहां पर करके परीक्षण बताया है, दुनिया को चौंकाया है। एक्सपोसैट सैटेलाइट लॉन्च किया इन्होंने। इसके अलावा फीस्ट सॉफ्टवेयर बनाया इन्होंने। मिशन गगनयान के लिए टेस्ट व्हीकल इन्होंने परीक्षण किया। मिशन गगनयान के लिए अभी मैंने सखन सखी ऐप बताया था, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर ने सखी ऐप लॉन्च किया था। सोलर मिशन आदित्य एल वन, ये भारत का पहला सोलर मिशन था। आदित्य एल वन जो एल वन पॉइंट पर छोड़ा गया था, ये भी भारत ने किया। मिशन चंद्रयान थ्री भी भारत ने लॉन्च किया। ये सब पिछली बार हुई थी, पिछले साल। फिर से रिमाइंड करा दूं कि आपको एजुकेशन में, ऑनलाइन एजुकेशन में पहली बार ऐसा मौका मिल रहा है कि आपको बहत्तर घंटों के अंदर अंदर फुल रिफंड का ऑप्शन मिल रहा है। अगर आप देखो, कल ना बहुत सारे लोगों ने अपने कोर्सेज ट्रांसफर कराए, <laughs> मैंने देखा कि देखो ये लोग पूरा मिला नहीं मौका और फायदा उठाने लगे, टेस्टिंग करने लगे। तो बहुत सारे लोग एक कोर्स लिए, उसके बाद कुछ देर बाद नहीं नहीं सर मुझे वो वाला कोर्स करा दो, तो ये वाले में ज़्यादा थोड़ा सा और अमाउंट पे कर दूँ, वो वाला करा दो। तो ठीक है, फायदा उठाइए भाई, सबके लिए, आप ही लिए, जिससे ना आपका हमारा भरोसा बढ़े, है ना, आपका हमारा भरोसा बढ़े। तो अस्सी परसेंट का डिस्काउंट तो ऑफर अभी चल ही रहा है। ये वाला भी अभी जो पॉलिसी लाई गई है ये ऑफर के लिए, ऑफर तक जब तक रहेगा तब तक के लिए ही है, तो इसका भी आप फायदा उठाइए। इसमें फिर से बता दूं, जो लोग नए आए हों तो इसमें पॉलिसी में यही किया गया है कि अगर आप MJT के कोई सा भी कोर्स खरीदते हो अभी के टाइम पर, तो आपको बहत्तर घंटों के अंदर रिफंड का पूरा पूरा मौका मिलेगा। मतलब अगर आपको कोर्स नहीं पसंद आता है, बिना किसी क्वेश्चनिंग के आपका पैसा वापस किया जाएगा बहत्तर घंटों के अंदर, ठीक है ना। तो आप जो है इसका फायदा उठाइए, जा करके हमारे कोर्सेज चेक कीजिए, क्योंकि हमें पूरा भरोसा है अपने कंटेंट पर और मुझे उम्मीद है आपको भी हमारे कंटेंट पर भरोसा आएगा ज़रूर और आपको बेहतर से बेहतर कंटेंट मिलेगा, सबसे कम कीमत पर सबसे बेहतरीन कंटेंट। आप कहीं पर भी कहीं भी कोर्स लिए होगे, आप हमारे आकर के कंटेंट को पढ़िए एक बार। अगर कभी कोई शिकायत आएगी तो आपका यहाँ पर तो मौका दिया ही जा रहा है रिफंड का, ठीक है। अगर हमारे कोर्सेज की बात करें कौन कौन से कोर्सेज हैं, तो अभी देखो आरआरबी के लिए हमने रेलवे के लिए बहुत सारे कोर्सेज लॉन्च किए हैं, जैसे टेक्नीशियन का आया हुआ है, एएलपी और टेक्नीशियन का भी आया हुआ है संयुक्त में। इसके अलावा आरपीएफ, एसआई और कांस्टेबल का है। इसके अलावा जीएस का फाउंडेशन बैच, ये हमारा सबसे ज़्यादा पॉपुलर बैच है, जीएस सफलता 3.0। इसमें जीएस के सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं। इसके अलावा एसएससी का कॉम्बो बैच है, एसएससी एग्जाम की अगर तैयारी करते हो तो उसकी खास तैयारी। इतिहास का स्पेशल, और मतलब सब्जेक्ट वाइज बहुत सारे हैं, इतिहास का भी है, मैथ का भी है, हिंदी का भी है, इसके अलावा इकोनॉमी का स्पेशल है, इसके अलावा आपका ज्योग्राफी का आने वाला है, और, और, और एक किसका है, सब्जेक्ट वाइज में, ऐसे सब्जेक्ट वाइज में भी कई सारे कोर्सेज हैं, तो उनको भी आप ले सकते हो बहुत कम कीमत पर। मतलब आप समझो कि 80% डिस्काउंट लगाने पर कई सारे बैचेज जो हैं ये सौ सौ रुपये, उनसठ उनसठ रुपये तक के भी पहुंचे हुए हैं। तो आप जाकर के इनका फायदा उठाइए MJT ऐप पर। MJT app Google Play Store पर मिलेगा, वहां से जाकर वीडियो कोर्स सेक्शन में जाइएगा। अगर कोई भी क्वेरी हो, कोई भी डाउट हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं MJT ऐप पर जाकर के, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं। हाल ही में ऑस्ट्रेलिया ने एसएसएन ऑकुस पनडुब्बी के निर्माण के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? तो दोस्तों ऑकुस पनडुब्बी, जो लोग हमसे जुड़े होंगे काफी समय से, उनको मैंने इसको कई बार बताया हुआ है, क्योंकि ये डील जो है ना काफी पहले से चल रही है। ऑकुस जो डील है ये ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएस के बीच की डील है। तो यानी यूके यूनाइटेड किंगडम और यूएस यानी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। तो यूके यूएस ऑस्ट्रेलिया के लिए पनडुब्बी दे रहा है, बना रहा है एक्चुअली में। तो ये ऑकुस डील कही जा रही है। तो ऑकुस डील के लिए अभी उसी में थोड़ा सा नया समझौता हुआ है, मतलब जैसे समझौता हो रहा है, डील चल रही है, थोड़ा सा कुछ और अपडेट आ गया कि नहीं नहीं भाई इस चीज का भी समझौता कर लेते हैं। तो यहाँ पर ब्रिटेन और अमेरिका मिल करके उपरोक्त दोनों जो है आपका ऑप्शन सही होगा, ऑस्ट्रेलिया के लिए ये पनडुब्बी बना रहे हैं। एडवांस टाइप की ये पनडुब्बी होने वाली है और इसके लिए समय समय पर ये लोग डील करते रहते हैं, कई सालों से ये डील चल रही है और मैं आपको बता भी रहा हूँ हमेशा। तो ये बनाएंगे। अब इसमें यूके की कंपनी है बीएई सिस्टम और ऑस्ट्रेलिया की कंपनी है एएससी सिस्टम, एएससी। तो इसके द्वारा भी मिलकर के यहाँ पर डील हुई, मतलब ये बनाएंगे तो अल्टीमेटली कंपनियां ही ना। चलो ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो राजधानी कैनबरा होती है। एंथनी अल्बनीज जो है इसके प्राइम मिनिस्टर हैं और मुद्रा इसकी होती है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। वर्ल्ड मैप में अगर आप देखोगे तो सबसे छोटा महाद्वीप है ऑस्ट्रेलिया। पहले तो ऑस्ट्रेलिया ही महाद्वीप में देखो यहाँ पर पापुआ न्यू गिनी वगैरह तो आता ही है, न्यूजीलैंड भी आता था, लेकिन अभी कुछ दिन पहले ही मैंने आपको बताया था कि एक आठवें महाद्वीप की खोज की गई है, मतलब उसको ऑफिशियल मान्यता मिल गई है। आठवां महाद्वीप जो है जीलैंडिया महाद्वीप, उसमें न्यूजीलैंड को कहा गया कि ये न्यूजीलैंड जो है जीलैंडिया महाद्वीप का है, यानी ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का हिस्सा नहीं है। मैं भी ज्योग्राफी वगैरह में जब महाद्वीप पढ़ाया हुआ हूँ तो उसमें भी मैंने आपको आठवें महाद्वीप के तौर पर इसको पढ़ाया हुआ है, क्योंकि बिल्कुल अपडेटेड कंटेंट आपको देते हैं। तो यहाँ पर बताया गया कि ये केवल छह परसेंट जमीन है, बाकी चौरानवे परसेंट जो जमीन है जीलैंडिया की वो समुद्र में डूबी हो, केवल छह परसेंट दिख रही है और वही छह परसेंट पर न्यूजीलैंड आपका दिख रहा है। फिलहाल यहाँ बात करेंगे हम लोग अभी ऑस्ट्रेलिया की, अभी इस पर भी आएंगे, इस पर भी क्वेश्चन आया हुआ है आज। ऑस्ट्रेलिया की बात करेंगे तो ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है, कैनबरा जो है ये इसकी कैपिटल है। यहीं पर आपको सिडनी, मेलबर्न, बड़े बड़े शहर, ब्रिस्बेन वगैरह दिख जाएंगे। ब्रिस्बेन में 2032 का आपका होने वाला है ओलंपिक, ठीक है ना, याद होगा। हाल ही में भारत और ब्राजील की पहली टू प्लस टू रक्षा मंत्री वार्ता हुई, कहाँ पर हुई? रक्षा मंत्री स्तरीय वार्ता हुई, कहाँ आयोजित की गई? ये आयोजित की गई दोस्तों नई दिल्ली में, ठीक है। टू प्लस टू डायलॉग, इसको पहले समझ लो, उसके बाद बात करते हैं भारत ब्राजील की। टू प्लस टू डायलॉग दोस्तों ये भारत और अमेरिका ने शुरू किया था सबसे पहले, फिर उसके बाद इसमें भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच में भी होने लगा, भारत जापान के बीच में, भारत रूस के बीच में, भारत ब्रिटेन के बीच में, अब देखो भारत ब्राजील के बीच में भी हो रहा है। बड़ा पसंद आया भारत को इसको। Two plus two, two plus two बड़ा सही चीज है। इसमें क्या होता है कि इसमें दो मंत्री होते हैं इंडिया के और दो मंत्री होते हैं सामने वाले देश के। ये दो मंत्री कौन से होते हैं? एक तो होते हैं रक्षा मंत्री और एक होते हैं विदेश मंत्री। भाई अगर किसी देश से अगर आप समझौता करते हो तो दो ही मामलों में समझौता ज्यादा होता है। एक तो डिफेंस के लिए होता है, कोई डिफेंस डील करनी होती है, या तो कोई विदेशी मामले होते हैं, बहुत सारे विदेशी मामले में आते हैं, वीजा से लेकर के बहुत सारी पॉलिसीज को लेकर के, तो ये होते हैं। तो दो मंत्री रक्षा मंत्री और विदेश मंत्री अपने, और दो मंत्री रक्षा और विदेश उनके, ये दोनों, ये चारों आकर के बैठ करके बातचीत करते हैं। इसी को कहा जाता है two plus two dialogue, two plus two वार्ता। अब ये भारत और ब्राजील के बीच में अभी हुआ है, है ना। सबसे पहले भारत ने अमेरिका के साथ शुरू किया था, ये बात ध्यान रखना। तो यहाँ पर देखो इंडिया और ब्राजील के बीच में पहला ये हो रहा है two plus two defence and foreign visit, New Delhi में हुआ है। और बाकी चीजें मैं आपको बता दिया। इसमें एनर्जी से लेकर के महत्वपूर्ण मिनरल्स, टेक्नोलॉजी और इसके अलावा टेररिज्म, इन सब के बीच में सहयोग बढ़ाने के तरीकों पर बातचीत हुई। बात ब्राजील की, ब्राजील कहाँ पर है? ब्राजील दोस्तों एक दक्षिण अमेरिकी देश है। दक्षिण अमेरिका में आप देखोगे तो यहाँ पर एक देश मिलेगा ब्राजील, बहुत बड़ा देश है, ठीक है ना। ब्राजील अगर बात करें तो केवल चिली से और इधर शायद पेरू है, चिली और पेरू से अपना बॉर्डर नहीं शेयर करता है, जितने भी देश है ना सबसे अपना बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है। यहाँ जितने भी बड़े देश दिख रहे हैं सबसे अपना बॉर्डर शेयर करता है, अर्जेंटीना से भी थोड़ा सा बॉर्डर शेयर करता है। ये इंटरेस्टिंग कंट्री है। और देखो इसकी राजधानी ब्रासीलिया होती है, मुद्रा ब्राजीलियन रियाल होती है, राष्ट्रपति इसके लूला डी साल्वा है। रियो ओलंपिक 2016 वाला यहीं पर हुआ था, रियो डी जेनेरियो ब्राजील में। अगला देखते हैं, हाल ही में किस देश ने डिस्पोजल ई सिगरेट और वेप्स पर प्रतिबंध लगाया? देखो सब विदेशी मामले वाले क्वेश्चन चल रहे हैं। डिस्पोजल ई सिगरेट और वेप्स पर प्रतिबंध लगा दिया है न्यूजीलैंड ने। अभी हाल ही में न्यूजीलैंड की गवर्नमेंट ने पूर्णतया यहाँ पर वो करने के लिए घोषणा की। साथ ही साथ जो जो माइनर्स हैं, जो 18 साल से कम उम्र के हैं, वो अगर बेचते या इसका सेवन करते पाए जाते हैं तो उन पर भारी भरकम जुर्माना भी इन्होंने लगाया हुआ है। इससे पहले ये लोग कानून लाए थे एक्चुअली में, फिर उसके बाद ये चरणबद्ध तरीके से अब तंबाकू को समाप्त कर रहे हैं अपने देश में। तो उसी में ये डिस्पोजेबल ई सिगरेट और वेप्स है, इसका प्रतिबंध लगाया गया है। जो मतलब कि कुछ ऐसे भी सिगरेट आते हैं इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट टाइप के, उनका। न्यूजीलैंड की राजधानी वेलिंगटन होती है, प्रधानमंत्री इसके क्रिस्टोफर लक्सन है, ठीक है ना। मुद्रा यहाँ की न्यूजीलैंड न्यूजीलैंड डॉलर होती है। न्यूजीलैंड मैंने आपको दिखाया ही अभी कि ये रहा न्यूजीलैंड, ठीक है। वेलिंगटन राजधानी होती है, याद रखना, भूलना मत। आगे हाल ही में साइमन हैरिस कहाँ के सबसे युवा प्रधानमंत्री बने? अगेन विदेशी क्वेश्चन। तो आ, सबसे युवा प्रधानमंत्री बन गए हैं साइमन हैरिस, कहाँ के? आयरलैंड के। आयरलैंड के सैंतीस वर्ष के ये प्रधानमंत्री हैं और सबसे युवा बन गए हैं क्योंकि इनके जो पूर्व प्रधानमंत्री थे उन्होंने अभी अपना पद छोड़ दिया है, इस्तीफा दे दिया है। लियो वराडकर थे, वो छोड़ दिए, तो अब उनकी जगह पर आयरलैंड के सबसे युवा प्रधानमंत्री बन गए साइमन हैरिस। ठीक है, आयरलैंड की अगर बात करें तो आयरलैंड की जो करेंसी होती है वो डबलिंग सॉरी यूरो होती है, क्योंकि ये यूरोपियन यूनियन का हिस्सा है और यहाँ की राजधानी होती है डबलिन। आयरलैंड अगर देखना चाहोगे तो मैंने आपको ब्रिटिश आइसल्स बताया था एक बार, अभी कुछ दिन पहले ही समझाया था ना, British Isles, Wales, England, Scotland, इन सबको मिला करके बनता है ब्रिटेन, और यहाँ नॉर्दर्न आयरलैंड जोड़ दो तो ये बन जाता है यूके यानी यूनाइटेड किंगडम। इनका एक प्रधानमंत्री होता है जो कि है ऋषि सुनक। जो ये नॉर्दर्न आयरलैंड आप ले गए हो, यानी ये आयरलैंड का नॉर्दर्न वाला हिस्सा है जो ब्रिटेन यूके के कब्जे में है, तो आयरलैंड का बाकी हिस्सा तो ये है, है ना, तो बाकी हिस्सा जो है इसके अभी नए प्रधानमंत्री बने हैं जिसकी राजधानी यहाँ पर है डबलिन। समझ में आ रही है बात? चलिए अगला, यहाँ पर देख लो कुछ और प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति जो अभी हाल फिलहाल में नियुक्त किए गए हैं। तो आयरलैंड के प्रधानमंत्री साइमन हैरिस बने हैं, हंगरी के राष्ट्रपति तामस सुलियोक बने हैं, तुवालू के नए राष्ट्रपति फ्लेट टेओ बने हैं, शहबाज शरीफ पाकिस्तान के बने हैं, फिनलैंड के प्रधानमंत्री अलेक्जेंडर स्टब बने, कजाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री बने अल्जास बेक्टिनेव, यमन के बने अहमद अवद बिन, मलेशिया के सत्रहवां सुल्तान बने सुल्तान इब्राहिम और भूटान के प्रधानमंत्री सेरिंग टोबगो बने। लास्ट क्वेश्चन, हाल ही में कहाँ के डॉक्टरों ने पहली बार इंसान के सुअर की किडनी का सफल प्रत्यारोपण किया? अगेन वर्ल्ड अफेयर का क्वेश्चन। देखो आज का ना मतलब ऐसा कभी-कभी ही ऐसा मौका आता है कि एक साथ दस में से लगभग पाँच से छह क्वेश्चन फॉरेन के हों, यानी कि वर्ल्ड अफेयर के हों, Current affairs में। तो आज वैसा दिन है, समझो आप पांचवें क्वेश्चन से लगातार हम लोग वर्ल्ड का ही देख रहे हैं। चलिए, तो यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि कहाँ के डॉक्टरों ने पहली बार सुअर की किडनी को मनुष्य की किडनी में प्रत्यारोपण किया है, यानी ट्रांसप्लांटेशन किया है। तो अमेरिका के साइंटिस्ट ने ऐसा किया है। अमेरिका के साइंटिस्ट ऐसा कर रहे हैं। इससे पहले आ, आप अगर 2021-22 से जुड़े होंगे तो बताया गया था आपको कि सब पहला इन्होंने ऐसे हृदय ट्रांसप्लांटेशन किया था, हार्ट का ट्रांसप्लांटेशन किया था, उसमें भी सुअर का हृदय निकाल कर किसी मनुष्य में लगाए थे, बेचारा एक हफ्ते बाद मर गया वो इंसान, ठीक है ना, सुअर तो मर ही गया होगा पहले ही। तो यहाँ पर अब किडनी वाला किए हुए हैं, तो पिग किडनी जो है इसका सक्सेसफुल ट्रांसप्लांटेशन किए हैं। ये जब ट्रांसप्लांट कर देते हैं मनुष्य जी जाता है, कहता है हमें मजा आ रही है, तभी लोग खुश हो जाते हैं और न्यूज बन जाती है। फिर एक हफ्ते बाद न्यूज आती है कि मनुष्य जो था वो मर गया। <laughs> ठीक है, तो अभी इनका क्या होगा देखा जाएगा। फिलहाल बासठ वर्षीय रोगी हैं ये, ये सफलतापूर्वक प्रत्यारोपित इन पर किया गया है। बोस्टन अमेरिका के साइंटिस्ट में ने ये किया हुआ है पहला सफल ट्रांसप्लांटेशन। ठीक है, चलिए बाकी अमेरिका दिखाने की जरूरत है नहीं। और अब आ जाते हैं वही पुरानी बात कि 80% का ऑफर चल रहा है। सबसे पहले तो आप सभी को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं, इसका आप फायदा उठाइए। दूसरी बात, कूपन कोड बहुत लोग को कंफ्यूजन होती है, कूपन कोड होली 80 है, इसको यूज करोगे तो आपको डिस्काउंट मिलेगा। ई बुक्स पर 60% और कोर्सेज पर 80% का डिस्काउंट मिलेगा। घबराओ मत, ई बुक पर 60% देने के बाद केवल आठ रुपए में बनती है कि ई बुक, तो आठ रुपए तो आप खर्च कर ही सकते हो। फुल रिफंड की पॉलिसी है बहत्तर घंटों के अंतर्गत और ये इसी ऑफर तक है, तो आप इसका फायदा उठाइए क्योंकि अभी हम लोगों ने पायलट प्रोजेक्ट के रूप में इसको लॉन्च किया है, तो इसका जरूर आप लाभ उठाइए। एक बार एक बार हमारे कोर्सेज को चेक जरूर कीजिएगा। लास्ट डे के क्वेश्चंस की बात करेंगे। कल हम लोगों ने पूछा था आपसे कि अमेजन वन किस महाद्वीप में है, तो ये है दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में। पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र का सर्वोच्च पुरस्कार है, तो पत्रकारिता का है। आज आपको क्या बताना है, एससीओ शिखर सम्मेलन 2024 की मेजबानी कौन करेगा 2024 में। कल की वीडियो ध्यान से देखे होगे तो जरूर आंसर करोगे। इसके अलावा अगला क्वेश्चन, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, तो दोनों ही क्वेश्चन के बारे में जो भी पता हो डिटेल में जरूर आंसर करना, ठीक है। और हमारे कोर्सेज वगैरह का फायदा उठाइए, किताब भी आ गई है, किताब को अगर ऑर्डर करना चाहते हैं तो ऑर्डर कर सकते हैं आप, अमेजन पर अवेलेबल है। टेलीग्राम पर पीडीएफ मिलेगी और MJT ऐप का, mjt education का व्हाट्सएप चैनल भी ज्वाइन कीजिए। इस पर वन लाइनर और डेली भी महत्वपूर्ण चीजें, महत्वपूर्ण निर्देश, नोटिफिकेशंस आपको भेजे जाते हैं। Thank you so much, मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।